सोची, है ना? रदरफोर्ड ने क्या बात सोची कि भाई रदरफोर्ड ने ये पढ़ लिया था कि परमाणु अत्यंत सूक्ष्म है, बहुत छोटा है। अब उसे भी ऐसी छोटी चीज़ चाहिए जो परमाणु जैसी ही हो, ताकि परमाणु जैसा व्यवहार करे। तो उसे पता था गोल्ड एक परमाणु है है ना? गोल्ड के अंदर भी परमाणु है, गोल्ड एक तत्व है, उसके अंदर परमाणु है, उसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन कुछ ना कुछ कण है। तो इसने क्या सोचा रदरफोर्ड ने कि भाई आपको पता है, मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में, पिछले चैप्टर में, कि भाई एक के ऊपर एक परमाणु जब मैं रखती हूँ ना, एक के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा, तीसरे के ऊपर, ऐसे अगर एक लाख परमाणु एक के ऊपर एक रखती हूँ, तब हमारा जो कॉपी का पेज होता है इतना मोटा परमाणु बनता है। मतलब सोचो परमाणु कितना छोटा है। तो भाई इसने देखा कि एक के ऊपर एक ऐसे अगर वो एक हज़ार परमाणु रखे, एक उस पे दूसरा, उस पे तीसरा, उस पे चौथा, उस पे पांचवा, ऐसे अगर एक के ऊपर एक हज़ार परमाणु रखे, तब तब उसको स्वर्ण पत्र प्राप्त होता है। जितना पतला प्राप्त होता है, कोई स्वर्ण पत्र प्राप्त नहीं हुआ, मतलब एक के ऊपर दूसरा परमाणु, दूसरे पर तीसरा, तीसरे पर चौथा, चौथे पे पांचवा, ऐसे हज़ार परमाणु जब आप रखते हो ना, तो उसे जो जितना पतला जो कागज़ मिलता है वो पतला कागज़ स्वर्ण पत्र जितना होता है। अब स्वर्ण पत्र की जगह उसने कुछ और लिया तो परमाणुओं की संख्या बढ़ जाएगी, तो उसका रिज़ल्ट सही नहीं आएगा, है ना। इसीलिए बेटा इसने क्या किया, स्वर्ण पत्र का प्रयोग किया, है ना। तो तीसरी बार रदरफोर्ड के परमाणु में रदरफोर्ड ने स्वर्ण पत्र का प्रयोग किया, रदरफोर्ड ने स्वर्ण पत्र का प्रयोग किया क्योंकि एक हज़ार परमाणु के बराबर मोटाई स्वर्ण पत्र की होती है। ठीक है, इसीलिए इसने स्वर्ण पत्र का प्रयोग किया ताकि उसका रिज़ल्ट अच्छा आ जाए। बाकी अगर वो कोई भी और चीज़ लेता है तो परमाणुओं की संख्या बढ़ जाती है तो रिज़ल्ट सही नहीं आएगा, क्योंकि हमें तो परमाणु के बारे में ही तो ध्यान करना है कि कैसा होता है। तो ये है रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में जो इसने चीज़ें उपयोग की, उसके बारे में अभी एक बार जानकारी।
चलिए, इसने यहाँ से अल्फा कणों की बमबारी करवाई स्वर्ण पत्र पर। अब होता क्या है, वो क्या देखता है? तो अब देखते हैं बेटा रदरफोर्ड के प्रेक्षण, कि उसने क्या देखा। प्रेक्षण का मतलब उसने भाई क्या देखा, ठीक है। तो उसने क्या देखा कि जब वो अल्फा कणों की बमबारी करवा रहा है, क्या कर रहा है बेटा? जब अल्फा कणों की बमबारी किसमें करवा रहा है भाई? गोल्ड पत्र पर, स्वर्ण पत्र पर। भाई स्वर्ण पत्र एक क्या है, उसके अंदर भी परमाणु है, परमाणु है तो उसमें भी कुछ कण होंगे, उनको देखकर ये अल्फा कण कुछ न कुछ रिएक्ट तो करेगा ही। तो भाई रदरफोर्ड ने क्या देखा कि ये स्वर्ण पत्र है ना, ये अल्फा कण का स्रोत है जो अल्फा कण निकालने का काम करता है। इसने यहाँ पर करवाई बमबारी, तो इसने क्या देखा, अधिकांश अल्फा कण बिना मुड़े सीधे निकल गए, चुपचाप सीधे सीधे निकल गए। अधिकांश अल्फा कण बिना मुड़े सीधे निकल गए। क्या देखा उसने बेटा? अधिकांश अल्फा कण बिना मुड़े चुपचाप सीधे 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 निकल गए। क्या देखा? अल्फा कण उसने डाले, कई मुड़े नहीं, चुपचाप चुपचाप सीधे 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 निकल गए। तो इसने पहली बात क्या देखी? अधिकांश अल्फा कण, अधिकांश अल्फा कण बिना मुड़े सीधे निकल गए। पहली बात इसने ये देखी। क्या देखी रदरफोर्ड ने? कि अधिकांश अल्फा कण बिना मुड़े चुपचाप सीधे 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 निकल गए। दूसरी बात क्या देखी बेटा इसने? दूसरी बात इसने देखी कि भाई कुछ अल्फा कण ऐसे थे, कुछ अल्फा कण आए अपने मार्ग से हल्के से विक्षेपित हो गए। देखो इसको सीधा सीधा जाना था लेकिन थोड़ा सा टेढ़ा हो गया। मुझे जाना तो सीधा था लेकिन मैं ऐसी थोड़ी सी टेढ़ी हो गई। तो कुछ अल्फा कण, कुछ अल्फा कण हल्के से विक्षेपित हो गए। दूसरी बात क्या देखी इसने? कुछ अल्फा कण, कुछ अल्फा कण हल्के से कोण से विक्षेपित, विक्षेपित का मतलब मुड़ना, विक्षेपित, विक्षेपित का मतलब मुड़ना, विक्षेपित हो गए। दूसरी बात इसने ये देखी, ठीक है, कि कुछ विक्षेपित हो। फिर इसने एक बात और देखी कि भाई ये अल्फा कण भेज रहा है, भेज रहा है, भेज रहा है, है ना, लगभग बारह हजार अल्फा कण में से एक अल्फा कण ऐसा था जो चुपचाप सीधा सीधा गया और अपने मार्ग से वापस लौट आया। बारह हजार कण में से एक कण ऐसा था जो सीधा सीधा गया तो सही, फिर आधे ही रास्ते से मुड़ के वापस आ गया। तो इसने क्या देखा, लगभग बारह हजार में से एक अल्फा कण अपने मार्ग से पुनः लौट आया। तो तीसरी बात क्या देखी, लगभग बारह हजार में से एक अल्फा कण अपने मार्ग से पुनः लौट आया। लौटा आया नहीं बेटा, लौट आया, ठीक है। ये तीन चीजें इसने नोटिस की। पहली चीज क्या नोटिस की, देखो अधिकांश अल्फा कण बिना मुड़े सीधे निकल गए, कुछ अल्फा कण अपने रास्ते से विक्षेपित हो गए, मुड़ गए। बारह हजार में से एक अल्फा कण ऐसा था जो अपने मार्ग से वापिस लौट आया। तीन चीजें उसने देखी, है ना। मैम कितने कणों की बमबारी की, कुछ बच्चों के ये डाउट होंगे, तो बेटा अल्फा कण स्रोत है, बहुत सारे कणों की बमबारी की, उसने गिना नहीं, लेकिन उसने सोचा कि लगभग इतने में से, है ना, अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकाली कि लगभग इतने कणों में से ये एक अल्फा कण ऐसा था जो बिना सॉरी वापस अपने मार्ग पर चला गया, आया सीधा सीधा, वापस चुपचाप मुड़कर चला गया। ये चीजें रदरफोर्ड ने देखी। ये सारी चीजें बेटा रदरफोर्ड की आशा के विपरीत थी, है ना। रदरफोर्ड ने सोचा कुछ और था, हुआ कुछ और। और इन सभी घटनाओं को देखकर रदरफोर्ड ने कुछ निष्कर्ष निकाले। ये तो इसने चीजें देखी, ये तीन चीजें देखी। अब इन चीजों को देखकर रदरफोर्ड ने कुछ निष्कर्ष निकाले। तो क्या निष्कर्ष है वो देखते हैं, चलिए। रदरफोर्ड के निष्कर्ष।
चलिए, पहला निष्कर्ष क्या निकाला उसने? उसने पहली चीज़ ये देखी कि भाई अधिकांश अल्फ़ा कण चुपचाप सीधे निकल गए। अधिकांश अल्फ़ा कण सीधे निकल गए। इस बात को सोचकर रदरफोर्ड ने यह निष्कर्ष निकाला कि परमाणु का अधिकतर भाग खाली है। क्या है भाई? परमाणु का अधिकतर भाग खाली। एक बात समझो, ये पेन मैं यहाँ से फेंक रही हूँ, अगर आगे कोई दीवार है या कुछ भरा हुआ है तो पेन क्या होगा? ये यहाँ से गया, टकराएगा, इधर गिरेगा, उधर गिरेगा, कहीं बाहर ऐसे गिरेगा। लेकिन अगर वो गिरेगा, आप खुद सोचो, अगर आप यहाँ से दौड़ दौड़ के जा रहे हो, अगर आप किसी चीज़, अगर सामने कोई चीज़ भरी हुई है, आप उससे टकरा गए, अगर टकरा गए तो भाई इधर गिर गए, ऐसे गिर गए, या हो सकता है आप उधर ही जाके नीचे गिरो, या उधर गिरो, या गुला मट्टी खा के उधर बाहर की तरफ़ गिरो, लेकिन आपके डायरेक्शन में आपके किसी न किसी चीज़ में कोई चेंज आएगा। लेकिन ये तो देख रहा है कि चुपचाप सीधे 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 निकल गए। भाई सीधे सीधे कब निकल सकते हैं? जब रास्ता खाली हो। ये पेन मैं यहाँ से फेंक रही हूँ, ये मेरा हथेली बंधी हुई है, अंदर रास्ता भरा हुआ है, तो ये पेन आगे नहीं निकल पा रहा है, ये या तो गिर जाएगा, है ना। अब देखो ये रास्ता खाली है, मैंने यहाँ से पेन फेंका तो ये बाहर की तरफ़ निकल जाएगा चुपचाप सीधा सीधा। इस चीज़ से रदरफोर्ड ने ये निष्कर्ष निकाला कि परमाणु का अधिकांश भाग खाली है। क्या निकाला निष्कर्ष पहला? परमाणु का अधिकांश भाग, परमाणु का अधिकांश भाग खाली है। पहला निष्कर्ष उसने ये निकाला। चलिए, अब उसने दूसरी चीज़ देखी थी कि भाई कुछ अल्फ़ा कण, कुछ अल्फ़ा कण अपने मार्ग से थोड़े से विक्षेपित हुए थे, मुड़ गए थे। भाई एक बात बताओ, ये अल्फ़ा कण कौन है? ये अल्फ़ा कण धन है, धन आवेशित है, इन पर पॉजिटिव चार्ज है, आप सभी को पता है। धन आवेशित धन आवेशित को प्रतिकर्षित करता है, समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और असमान आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। भाई अब ये अल्फ़ा कण आ रहा है, यहाँ पर उसको कोई धनावेश मिला होगा तभी तो वो चुपचाप थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, दूर गया, वरना वो तो पास में जाता। अब ये अल्फ़ा कण जो एक धनावेशित कण है वो सीधा सीधा जाके मुड़ रहा है। मुड़ रहा है का मतलब है यहाँ उसको कोई धनावेश मिल गया, क्योंकि अगर यहाँ कोई धनावेश होगा तो ये धनावेश और ये धनावेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे और इसलिए ये थोड़ा सा दूर चला जाएगा। तो ये सोच के रदरफोर्ड ने निष्कर्ष निकाला कि परमाणु के अंदर कुछ धनावेशित भाग है, लेकिन वो बहुत कम है। बहुत कम है वो क्यों बोला? क्योंकि क्योंकि भाई बहुत कम अल्फा कण ऐसे थे जो विक्षेपित हो रहे हैं। दूसरी बात क्या निकाली? परमाणु के अंदर, परमाणु के अंदर कुछ धनावेशित भाग है, ठीक है। अब लगभग बारह हज़ार में से एक कण ऐसा था जो चुपचाप वापस चला गया। क्या हुआ? वापस चला गया। मतलब अंदर बहुत कम भाग में, बहुत कम भाग में अंदर धनावेश है, तभी तो धनावेश धनावेश को देखकर वापस चला गया। तो भाई परमाणु के अंदर कुछ धनावेशित भाग है जो बहुत कम है, है ना। और इसी के अंदर परमाणु का पूरा द्रव्यमान है, परमाणु का जो पूरा भार है वो इसी अंदर छोटे से भाग में। परमाणु के अंदर कुछ धनावेशित भाग है जो बहुत कम है, जिसमें परमाणु का पूरा द्रव्यमान है। और इस छोटे से धनावेशित भाग को जहाँ पर, इस छोटे से भाग को जहाँ पर परमाणु में धनावेशित भाग है और जहाँ परमाणु का पूरा द्रव्यमान है, उस भाग को इस रदरफोर्ड ने नाभिक नाम दिया। तो परमाणु के अंदर कुछ धनावेशित भाग है जो बहुत कम है, जिसमें परमाणु का पूरा द्रव्यमान है, जिसे रदरफोर्ड ने नाभिक नाम दिया, है ना, जिसे रदरफोर्ड ने नाभिक नाम दिया। ठीक है, ये बात रदरफोर्ड ने निकाली। यहाँ तक की बात क्लियर है तो एक बार हम सब दिखा दो ताकि हम आगे बढ़ सकें। आई होप क्लियर है बच्चा। फिर भी मैं साइड में हट रही हूँ, इसको आप अच्छे से देख लो, कोई डाउट है तो पूछ लो comment बॉक्स में, फिर बढ़ेंगे आगे, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं आगे। इसके बाद इसने क्या बोला कि भाई ये जो नाभिक है उसमें वो बहुत छोटा सा भाग है, इसका मतलब नाभिक की त्रिज्या, भाई अंदर नाभिक है, है ना, अंदर नाभिक है बहुत छोटा सा है और बाहर की तरफ परमाणु है। तो भाई ये जो नाभिक की त्रिज्या है वो तो इतनी कम हुई और परमाणु की त्रिज्या इतनी ज्यादा हुई। तो तीसरी बात जो रदरफोर्ड ने बोली कि नाभिक की त्रिज्या परमाणु की त्रिज्या में बहुत कम है। तीसरी बात क्या बोली बेटा? नाभिक की त्रिज्या परमाणु की त्रिज्या की तुलना में बहुत कम है, तुलना में बहुत कम है। ये बात किसने बोली बेटा? रदरफोर्ड ने। नाभिक क्या है? परमाणु के अंदर एक थोड़ा सा छोटा सा धनावेशित भाग है जिसमें परमाणु का पूरा द्रव्यमान रहता है और इसी को रदरफोर्ड ने नाभिक नाम दिया। तो नाभिक की खोज किसने की? रदरफोर्ड ने की। ठीक है, चलिए, नाभिक की त्रिज्या जो है परमाणु की त्रिज्या से बहुत कम है और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ, है ना, परमाणु में नाभिक के चारों तरफ वर्तुलाकार वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं। चौथी बात क्या बोली? इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ वृत्ताकार मार्ग में चक्कर लगाते हैं। ये बात किसने कही बेटा? रदरफोर्ड ने कही कि भाई इलेक्ट्रॉन जो हैं वो नाभिक के चारों तरफ वृत्ताकार मार्ग पर चक्कर लगाते हैं। तो ये था बेटा रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल जो आगे जाके फेल हो गया, है ना। ये रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल भी आगे जाके फेल हो गया। रदरफोर्ड ने ये जो प्रयोग किए थे लगभग लगभग 1911 के आसपास किए थे। अभी तक बेटा नाभिक में न्यूट्रॉन की खोज नहीं हुई थी, अभी तक सिर्फ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की खोज हुई थी कि भाई इलेक्ट्रॉन है जो ऋणावेशित कण है, नाभिक के चारों तरफ घूम रहे हैं, और जो धनावेशित कण है।